साथियों नमस्कार। बारिश के मौसम में गाय भैंसों में अक्सर एक तकलीफ जनरली देखी जा रही है, वो है अकड़न की। और इस अकड़न की तकलीफ की वजह से पशुपालक भाई बहुत ज़्यादा परेशान है। जब भी गाय भैंस अकड़ जाती है तो जाहिर सी बात है कि उसका दूध कम हो जाता है, खाना पीना कम कर देती है, तो चिंताएं और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अगर किसी भी गाय या भैंस को अकड़न की शिकायत हो रखी है तो उस कंडीशन में हमें कुछ ऐसा जनरली ट्रीटमेंट है जो देना चाहिए। इसमें क्या होता है कि कई बार तो ज़्यादा तेज़ बुखार मिलता है, जो कि एक टीडीएस नाम की बीमारी होती है, थ्री डे सिकनेस, यानी जो तीन दिन तक रहती है, वायरल बीमारी है, फिर अपने आप ठीक हो जाती है। उसमें हो सकता है जिसे एफीमेरल फीवर भी कहते हैं, जो कि अपने आप ठीक हो जाती है। उसमें अगर दर्द सूजन की कुछ दवाएं दो तीन दिन तक दी जाए तो आराम से ठीक हो जाती है, वो कोई ज़्यादा परेशान करने वाली बीमारी नहीं है। इसके अलावा कई बार अकड़न जो होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और वो स्थायी रूप ले लेती है, यानी एक जगह पकड़ लेती है। हम नॉर्मल भाषा में कहते हैं एक जगह जगह पकड़ लेती है। जैसे कोई पैर लंगड़ा रहा है तो लंगड़ाने लग जाता है, दो पैर से लंगड़ा रही है दोनों पैरों से लंगड़ाने लग जाती है। कई बार ऊपर से ऊंची हो जाती है, मतलब ऊपर से ऊपर उड़ जाना, जैसे कमर जो है वो ऊपर उड़ जाती है। तो ऐसी अगर शिकायत हो रही है तो उस कंडीशन में एक सोडा फोस पाउडर मिलता है मार्केट में, जो कि फॉस्फोरस का आता है। अगर 50-50 ग्राम रोज 10 दिन तक दिया जाए तो धीरे-धीरे करके पशु को आराम मिल जाता है। इसके अलावा इसके साथ ही बोलस दी जाती है सेराकाइंड प्लस वेट। ये सेराकाइंड प्लस वेट जो है वो बहुत ही अच्छी इसमें काम करती है और गाभिन के लिए भी सुरक्षित है और जो गाभिन नहीं है उनको भी दे सकते हैं। किसी भी उम्र के पशुओं को दी जा सकती है। सोडाफोस और सेराकाइंड प्रेगनेंसी की हर स्टेज में सुरक्षित है, हम आराम से दे सकते हैं और अच्छा बेहतर रिजल्ट ले सकते हैं। अगर इनसे रिजल्ट नहीं मिलता तो फिर हमें न्यूरोकाइंड प्लस वेट की तरफ जाना पड़ता है, जो कि लगभग 100 एम एल रोज़ 10 दिन के लिए दी जाती है, जो कि नसों की मजबूती के लिए वो भी बहुत ही अच्छा काम करती है। यहाँ पर देखिए स्क्रीन पे जो भैंस दिख रही है उसका 100 पॉइंट समथिंग टेम्परेचर आया है, यानी इसको अकड़न बता रहे हैं पशुपालक भाई तीन दिन से, लेकिन टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल है। अब यहाँ पर अगर यही थेरेपी दी जाएगी तो एकदम से भैंस तैयार हो जाएगी और दूध में भी किसी भी प्रकार का फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन समय पे अगर इलाज हो जाता है तो उसे ठीक करना आसान हो जाता है। इसमें जितनी देरी करते हैं उतनी ही समस्याएं बढ़ जाती है।